तो बच्चों स्पेशल जर्नल एंट्रीज शायद हमने स्टार्ट किया था if I am not wrong और मैंने आपको कंपैरिजन पढ़ा दिया था ट्रेडिशनल और मॉडर्न का, और इंपॉर्टेंस बता दी थी कहीं कहीं ट्रेडिशनल रूल यूज होगा और कहीं कहीं बच्चों modern rule. Is that clear? चलिए, कंपाउंड एंट्री में कोई समस्या किसी को? जो होमवर्क पहले कर चुके हैं, मैंने बोला था उन एंट्रीज में जहाँ जहाँ कंपाउंडिंग हो सकती है वहाँ वहाँ कंपाउंडिंग कर लीजिएगा। तो मैं पूरा संपूर्ण बिलीव कर रहा हूँ कि आपने ये काम कर लिया हो। चला जाए आगे बच्चों, चलिए। So let's start with the second one children. These are the special entries related to what? Goods. आपने पर्सनल यूज के लिए गुड्स टेक ओवर कर लिए। ओनर जब बिजनेस में कुछ लेके आता है बच्चों, तो आप उसे किस नाम से रिप्रेजेंट करते हैं? गलत जवाब, कान खराब हो चुके हैं लोगों के। कैपिटल। और जब वो कुछ लेके जाता है तो क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स। तो यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है visual learner and audio learner. इसकी एक एक्सरसाइज मैंने आपको शायद कराई हुई है, कराई हुई है, आज फिर से करा देते हैं, आज फिर से कराते हैं। जो मैं बोलूँगा वही करना है, जो मैं बोलूँगा वही करना है, ठीक है। चलो, touch your head, very good very good, head head side head नहीं, इनकी बुद्धि कमजोर है, साइड हेड टच कर लिए। Very good very good, touch your forehead, very good, touch the tip of the nose and now touch your eyes. देखिए कुछ लोग चीक टच कर रहे थे और साक्षर जी ने तो अभी भी चीक ही टच किया हुआ था। तो चार तरह के लर्नर्स होते हैं बेसिकली। एक और एक्सरसाइज भी कराऊँगा, तो विजुअल लर्नर भी बनिए as well as audio learner भी बनिए, देख के भी सीखिए और सुन के भी। ये नहीं डपोड़ संग की तरह जो सामने है बस वही देख लिया। तो कहीं पे जा रहे थे, लिखा था बोर्ड पे टू लेट, एक लड़का कह रहा बहुत तेज टॉयलेट लगी है, मम्मी कह रही जाहिल कहीं के आई नहीं है बीच में, तो जहाँ आई होगी वहाँ आई जाना। समझ में आ गया? तो टू लेट में और टॉयलेट में फर्क होता है। चलिए, तो भाई ओनर जब पैसे लगाता है बिजनेस में हम क्या बोलते हैं उसको? वेरी गुड। और जब विड्रॉ करता है तो ड्रॉइंग। अब ओनर बारह हजार रुपए के गुड्स अपने घर ले गया बच्चों, तो ही इज द रिसीवर और a giver. Very good. Drawings belong to the category of personal account, real account और नॉमिनल अकाउंट। तो रूल क्या होता है बच्चों पर्सनल अकाउंट का? डेबिट द रिसीवर। तो ड्राइंग्स को क्यों डेबिट किया गया, समझ में आ गया पक्का? सर गुड्स जा रहे हैं, बिल्कुल जा रहे हैं। Goods belong to the category of भगवान जाने, ना ना गुड्स कुछ होता ही नहीं है। खरीदेंगे तो वर्ड क्या था? परचेज, बेचेंगे तो सेल, आगे बाद में बताएँगे। अब गुड्स जा रहे हैं बिजनेस से या आ रहे हैं? जा रहे हैं। जब इन गुड्स को आपने बाय किया था बच्चों, कौन सा वर्ड यूज किया था? Purchase. Purchase use to belong to the category of nominal account. Rule क्या होता है बच्चों नॉमिनल अकाउंट का? Debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. तो आप परचेज को डेबिट करते थे। यहाँ तक किसी को समझने में कोई प्रॉब्लम? भक्ति जी, स्नेहा जी, सिमरन जी, सचिन जी, रिद्मा ji, people on the hot seat, किसी को प्रॉब्लम?
No, sir.
सब अब ये गुड्स जा रहे हैं बिजनेस के बाहर या आ रहे हैं?
No, sir.
जा रहे हैं। तो स्टॉक चिल्ड्रन डिक्रीज हो गया या इंक्रीज हो गया? Decrease. Stock belongs to the category of asset. When asset decreases, modern rule क्या बोलता था? क्रेडिट। तो यहाँ पे बच्चों रूल लगेगा credit the decrease in asset, और रिप्रेजेंटेशन इसका किस शब्द से होगा? परचेज। अब कुछ बच्चे मेरे से गई और बहस करेंगे और बोलेंगे सर सेल लिख लें क्या? सेल लिखने में बच्चों मीनिंग डिविएट हो जाएगा। सेल का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। मैं नहीं बोल रहा हूँ, सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1939 बोलता है ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। क्या हमने किसी को सामान बेचा, ओनरशिप ट्रांसफर हुई? ओनर खुद ही अपने घर ले गया। अब समझ में आया इसको स्पेशल या डिफिकल्ट एंट्री क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें लिखा कुछ और है, समझना कुछ और है।
Yes, sir.
समझ में आ गई बात? तो ओनर रिसीवर है तो ड्रॉइंग्स को डेबिट कर दिया। Because goods जब खरीदते थे तो परचेज होता था एक्सपेंस डेबिट। आज वही वैल्यू बच्चों कम हो रही है। कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल, I repeat बच्चों, कौन सा प्रिंसिपल? कंटेंसेंसी नहीं, कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल। उसके मुँह में गुठली फंस गई ऑफलाइन क्लास में भी। तो जिस समय खरीदा था तो परचेज यूज किया था, आज जा रहा है तो आज भी क्या यूज करेंगे? Purchase. And people are requested, जितना कंटेंट मैं शीट पे लिख रहा हूँ कृपया करके आप भी इतना लिखते जाएँ, क्योंकि जब बच्चों अपने हाथ से लिखेंगे ना तो वो फॉर्मेशन when से दिमाग तक ट्रेवल हो जाता है। साइकोलॉजिकल रिसर्च है, मैं नहीं बड़बड़ा रहा हूँ। मैं भी थोड़ा पेट्रोल ऐड कर लूँ। सीटी कौन बजा रहा है? चुप चुप करके गाड़ी बजाई है। हाँ भाई, डन this everybody? चलें आगे।
Yes, sir.
चलिए बच्चों, let's continue further to this. Goods used for creation of asset. पढ़ने से पहले एक चीज आपको और समझ में आ रही होगी, they all are the same transaction children जो आपने अकाउंटिंग इक्वेशन में पढ़े थे, डिटो सेम है।
Yes, sir.
आपने दुकान से टिम्बर हाउस से लकड़ी निकाली बारह हजार की, समझ में आ गया, और उससे क्या बना लिया बच्चों? फर्नीचर। तो बच्चों स्टॉक गिरेगा या बढ़ेगा? गिरेगा। Stock belongs to the category of asset. Asset गिरती है, डिक्रीज होती है, तो मॉडर्न रूल क्या बोलता है बच्चों? क्रेडिट। देखिए परचेज कम हो गया, सॉरी परचेज को क्रेडिट कर दिया। रिप्रेजेंटेशन स्टॉक का परचेज शब्द से है। एनी डाउट्स? मेनी डाउट्स? क्या बनवाया बदले में?
Furniture belonging to the category of asset. Asset increase होता है तो मॉडर्न रूल क्या बोलता था? डेबिट। अब पता है मैं आपको क्यों इसका इंपॉर्टेंस बता रहा हूँ। एग्जाम में बच्चों आपसे पूछा जाएगा timber worth twelve thousand use for making furniture, the transaction will be recorded as furniture account debit to purchase. अब इसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट होगा। Furniture account is debited due to, चार ऑप्शन मिलेंगे। Option A, debit what comes in, is it so? No. Option B, debit the increase in asset. Option C, furniture is being purchased. Option D, none of these. तो भाई आंसर होगा debit the increase in asset. आप डेबिट what comes in से आंसर तो निकाल लेंगे बच्चों, एंट्री भी ठीक हो जाएगी, बट अगर एमसीक्यू में इस तरह के ऑप्शन आ गए वहाँ पे आप निपट जाएँगे। नहीं समझे? तो किसी को भी बुखार के लिए क्या कोई भी दवाई दे देंगे? यस, केमिस्ट शॉप वाले। डॉक्टर आपके बॉडी स्ट्रक्चर को देख के आपको दवाई देगा। अगर आपकी उम्र बारह साल है बट सो कॉल्ड थोड़े हैवी ड्यूटी है, हाई डेफिनेशन है, डॉक्टर कहेगा इनको डोलो सिक्स फिफ्टी दे दो। चिमिरखी पहलवान है एकदम, सक्सेस भाई समझ लेना। डॉक्टर कहेगा आधी गोली तोड़ के देना, पता लगा छह सौ पचास एमजी की दो गोली दे दिए, तेरह दिन बाद हलवा पूड़ी पड़ गया घर में। Is that understood children? Is that understood? Is that understood? और अगर सीजन में वायरल फैला हुआ है तो डॉक्टर आपको सिर्फ दवाई के साथ साथ जो कैलपॉल या पैरासिटामोल या क्रोसिन होगी, एक एंटीबायोटिक भी देगा। तो सही डॉक्टर सही कॉम्बिनेशन देता है। केमिस्ट शॉप वाला क्या कहेगा, ले लो दो पता खिलाना सही हो जाएगा, अगर निपट गया तो कोई बात ही नहीं है। Is that understood? तो बच्चों एंट्री बनाना ट्रांजैक्शन से कोई बड़ी बात नहीं है, बट जब से ये चार साल से एमसीक्यू का चलन आ गया है तब से आपको एग्जैक्ट पिन पॉइंट बुलजाई पता होनी चाहिए, क्योंकि आंसर तो आपने अरे फर्नीचर आ रहा मारो दाएँ से डेबिट, या अकाउंटिंग क्वेश्चन में क्या करते थे, फर्नीचर बढ़ता था तो प्लस, और असेट में प्लस का मतलब क्या होता है डेबिट। इन सबसे जर्नल बना लेंगे, बट एमसीक्यू में जब पूछा जाएगा आपसे तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, that is a problem चल रहा है, तो वहाँ पे एकदम सही आंसर आपको टिक करना है। समझ गए इस बात को? कंफर्म? नहीं तो वही होगा कमीशन रिसीव मारो दाएँ से कमीशन को डेबिट, ठीक है। समझ गए? कॉपीड एवरीबॉडी? हाँ यस बोलिए। एकदम सिंपल है भाई, एकदम सिंपल है।
Yes sir.
हमने लकड़ी निकाली दुकान से और मिस्त्री को बोला फर्नीचर बना दो। सर मिस्त्री भी तो पैसा लेगा। अरे हाँ भैया वो सब तो चलेगा ही चलेगा। तो स्टॉक गिर गया कि बढ़ गया? छोड़िए सर क्या गिरे वो लोगों की बात करनी है।
Okay.
Stock belongs to the प्रजाति ऑफ एसेट, डिक्रीज करता है तो मॉडर्न रूल क्या बोलता है? बट आप यहाँ स्टॉक वर्ड नहीं लिख सकते बच्चों, क्योंकि स्टॉक लिखने में यहाँ पे तो आंसर आएगा, आगे चल के आपकी समस्याएँ बढ़ जाएँगी, लेजर में गड़बड़ी हो जाएगी, क्योंकि आपने परचेज का लेजर बनाना सीखा है, सेल का लेजर बनाना सीखा है, आज तक कभी स्टॉक का लेजर बनाया तो रिकॉर्ड कहाँ करेंगे इसको, वो प्रॉब्लम वहाँ पे आएगी। इसीलिए मैंने जर्नल के बाद आपको थोड़ा सा लेजर पढ़ाया था, नहीं तो आप ना समझ पाते चीजों। समझ गए? कौन सी असेट बन रही है बच्चों?
It's increasing और डिक्रीजिंग? भाई डेबिट द इंक्रीज होता है तो फर्नीचर लिख दिया, सिंपल एज दैट। समझ गए? तो कहीं पे बच्चों मॉडर्न रूल काम करेगा और कहीं पे कहीं पे दोनों भी काम कर जाएगा। Is that okay? Well understood? चलिए, आपके गुड्स चोरी हो गए। क्या हो गए बच्चों? चोरी हो गए। तो हम क्या करें, चोरी हो गए? अरे आपके पास पचास हजार रुपए का सामान था, दस हजार का चोरी हो गया, कितने का बचा? चालीस। अगर बच्चों चोरी को रिकॉर्ड नहीं करेंगे तो आपकी बुक्स में तो पचास हजार का ही सामान नजर आएगा, क्योंकि बुक्स में परचेज पचास हजार की पहले से रिकॉर्डेड है। दस का सामान चोरी हो गया, फिजिकली कितने का सामान गोडाउन में है? फोर्टी। तो बुक्स में अगर लॉस नहीं रिकॉर्ड करेंगे तो आपकी बुक्स क्या दिखाएँगी? फिफ्टी। बट रियलिटी में स्टॉक है कितने का? फोर्टी थाउजेंड का। दस किलो चावल घर में आया, मम्मी पापा बाहर गए थे कुछ दिन के लिए, पीछे से चूहा पांच किलो चावल खा गया, कितना बचा? तो अगर पापा मम्मी आएँगे और आप उनको नहीं बता पाएँगे चावल कहाँ गया, वो तो यही सोचेंगे ना कि आपने ठेला लगा लिया फ्राइड राइस का और बेच के और पैसा कमा लिया। खोपड़े में बात गई। तो अगर आपको फिजिकल स्टॉक को अपने बुक्स के रिकॉर्ड के साथ मैच करना है तो सारी चीजों का रिकॉर्ड होना चाहिए। मम्मी कैसे पता लगाती हैं कि पापा की एक शर्ट धोबी लेके गया था बट दे के नहीं गया? क्योंकि मम्मी को पता है पापा के पास ढाई सौ शर्ट्स हैं, अलमारी में दो सौ अड़तालीस नजर आ रही हैं। सर दो काम हो गए, आप तो एक की बात कर रहे थे, एक पापा पहन के ऑफिस गए हुए हैं। Is that clear? तो एक शर्ट मतलब धोबी ने कहीं ठिकाने लगा दी। समझ में आ गई कि नहीं आई? पक्का? क्लियरली अंडरस्टूड? तो इसलिए यू शुड और should not record your loss children, you should. तो मैंने पचास सेट स्टडी मटेरियल जेरोक्स करवाया, चालीस सेट स्टूडेंट्स को बांट दिया, कितना बचा? दस। अब अगले दस बच्चों के लिए स्टडी मटेरियल है, बट अगर मेरे स्टोर कीपर ने रिपोर्ट किया सर वो दो सेट ना चूहा कतर गया, तो कितने बचे? आठ। तो अब हमको रीऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा कि नहीं? रिकॉर्डिंग इज और इज नॉट इंपॉर्टेंट बच्चों, इज इंपॉर्टेंट। समझ में आ गया? अब आप ध्यान से नॉमिनल अकाउंट का रूल पटर पटर करेंगे चिल्ड्रन। क्या रूल था? बस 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 छोटा भीम बस। Debit all expenses and losses. तो बच्चों बड़े दिन से आपके मन में एक विचार फुदक रहा था, सर क्रेडिट ऑल इनकम तो समझ गए, हम सेवाएँ दे रहे हैं, इनकम मिल रही है, हमारा त्याग हो रहा है, तो हम उसे क्या किया करते थे? क्रेडिट। सर एक्सपेंस हो रहा है, सर्विस मिल रही है, बेनिफिट है, तो क्या करते थे? डेबिट। ये मनुष्य लॉस किस तरह का बेनिफिट दे रहा है, ये सवाल था ना मन में। आज वो दिन आ चुका है बच्चों, हमको सो कॉल्ड ईट से ईट बजा देनी है। रेडी एवरीबॉडी? एंट्री क्या नजर आ रही है? लॉस को डेबिट किया गया है, क्रेडिट किया गया है?
डेबिट। समझ में आ गया? और रूल है debit all expenses and losses. Have I been an average सड़क छाप types teacher and you people being below average students, I could have taught it like this. बच्चों लॉस जो है वो नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट का रूल है debit all expenses and losses, इसलिए हमने डेबिट कर दिया। जय माता दी। दो घंटे बाद मेरी जीभ कटनी तैयार हो जाएगी। जब आप सफिक्स प्रीफिक्स लगाएँगे, बड़ा चौधरी बनते थे अपने आप को, तो एक तरह रटा दिए पूरा। तो बच्चों आंसर तो आ गया ना debit all expenses and losses से, बट इस आंसर से एसआरसीसी नहीं मिलेगा, इस आंसर से चार्टर्ड अकाउंटेंसी क्वालिफाई नहीं होगा, इस आंसर से आईपीमैट क्वालिफाई नहीं होगा, इस आंसर से कैट क्वालिफाई नहीं होगा, इस आंसर से हार्वर्ड, कैम्ब्रिज, वॉन्गटन, इन सब बढ़िया कॉलेजेस में नहीं जा पाएँगे। उसके लिए क्या करना पड़ेगा सर? उसके लिए जानना पड़ेगा काहे ये हो रहा है, क्या वाई वाई। लॉस को आपने डेबिट किया, दो कौड़ी का जवाब डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, आंसर आ गया ना। गुड्स जा रहे हैं बच्चों की आ रहे हैं, स्टॉक गिरेगा या बढ़ेगा? Stock belongs to the category of asset, asset decrease करता है तो रहने दीजिए सर, कान का कैंसर हो जाएगा सर, पक गए सर सुन सुन के। ये तो सबको समझ में आ गया। सोचने लायक बात क्या है? लॉस डेबिट क्यों हो रहा है? अरे सिंपल है, नॉमिनल अकाउंट है, debit all expenses loss है, रूल है। जरूरी है हर अट्ठारह साल की उम्र पार करने वाला इंसान अकल से वोट देगा? ये रूल नहीं है। तो लॉस को क्यों डेबिट किया? क्योंकि नॉमिनल अकाउंट का रूल है। समझ में आ गया? ज्ञान यही खत्म होता है, बट आपको चाहिए ब्रह्म ज्ञान। कौन सा ज्ञान? ब्रह्म ज्ञान। तो इसके लिए कुछ कानाफूसी करनी पड़ेगी। तैयार है लोग? मैं कुछ कर रहा हूं, आप भी कुछ करिए। Ready everybody? Ready everybody? आपके सामने एक शेप मैंने ड्रॉ किया है बच्चों, और ये शेप किस तरह का है? जी अगर अब लोगों को समझ में आ रहा होगा क्यों ये सब चीजें पढ़नी पहले बहुत इंपॉर्टेंट थी। आपने कुछ सामान खरीदा, करेक्ट करेक्ट, और उसे बढ़िया मुनाफे में बेच दिया। Is that understood? If I से कि आपने दो लाख रुपए का सामान खरीदा, कितने का सामान खरीदा बच्चों? दो लाख रुपए का, और इसमें से आपने अस्सी हजार रुपए वाले सामान को एक लाख रुपए में बेच दिया। कितने में बेच दिया? एक लाख रुपए में बेच दिया। Is that understood well by all? कितना सामान आपके पास बच गया?
एक लाख बीस हज़ार रुपए का सामान बच गया। Is that clear भैया मैथ्स आती है ना सबको? चाइनीज़ वाली कि इंडियन वाली? प्रॉफिट कितना होगा ये देखते हैं कौन बता पाता है। मैं लाइन खींच रहा हूँ, आप जवाब देंगे। कितना प्रॉफिट होगा? कितना प्रॉफिट होगा? इन फैक्ट्स को देखकर बताइए। दो लाख का सामान खरीदा, उसमें से अस्सी वाला एक लाख में बेच दिया और एक लाख बीस हज़ार का बच गया। प्रॉफिट कितना होगा ये बताइए। ट्वेंटी थाउज़ेंड। समझ आ गया? थोड़ा सा बच्चों आउट ऑफ़ द वे जा रहा हूँ। थोड़ा सा आउट ऑफ़ द वे जा रहा हूँ। ईयर के एंड में या सो कॉल्ड अपनी जर्नी में इंडिया के सारे रिवर्स जो नॉर्थ से ईस्ट की तरफ़ जाते हैं, लगभग वो गंगा सागर में बे ऑफ़ बंगाल में जाकर मिल जाते हैं। तो बच्चों ईयर के एंड में हमारे जितने भी नॉमिनल अकाउंट्स होते हैं, वो कौन से गंगा सागर में जाके मिलते हैं? ट्रेडिंग एंड पीएल में। सबको सुनाई पड़ी है बात? सबको सुनाई पड़ी है? आपने कितने रुपए का सामान खरीदा था बच्चों? दो लाख। और बेचा कितने में? एक लाख। क्या सारा बेच दिया? नो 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 सारा नहीं बेचा। कहना इसे कि ये दो लाख वाला ही एक लाख में बिक गया? नहीं बिका। Is that clear दो लाख में से कितने का बिक गया? अस्सी हज़ार। कितने का नहीं बिका? वन ट्वेंटी प्रॉफिट अस्सी हज़ार वाले सामान ने दिया या पूरे दो लाख वाले ने दिया? अस्सी हज़ार। क्या आप पूरे दो लाख रुपए से बेनिफिट ले पाए? देखिए मैं चीज़ों को लिंक कैसे कर रहा हूँ बच्चों। क्या आप पूरे दो लाख वाले से बेनिफिट ले पाए? कितने रुपए के सामान ने आपको बेनिफिट दिया? एटी थाउज़ेंड एक्सपेंस शब्द का मतलब क्या होता था? Cost of short term benefit क्या बच्चों ये आपका एक्सपेंस है कि ये आपका एक्सपेंस है? दो लाख एक्सपेंस है। क्या पूरा दो लाख का सामान बिक गया? क्या पूरा दो लाख का सामान प्रॉफिट दे गया? क्या पूरे दो लाख के सामान ने बेनिफिट दिया? सिर्फ़ और सिर्फ़ एट्टी थाउज़ेंड वाले सामान ने बेनिफिट दिया। ऑनलाइन जो लोग कनेक्टेड हैं, अगर मुँह में गुठली ना फंसी हो तो ये भी जवाब दे सकते हैं। तो आपने खरीदा दो लाख का सामान, बट उसमें से बेनिफिट कितने ने दिया? एटी थाउज़ेंड बच्चों एक्सपेंस की डेफिनेशन में कितना आया? एटी सामान कितने का खरीदा? दो लाख। हम यहाँ कितना लिख के बैठे हैं? टू लाख। क्या आपका एक्सपेंस टू लाख है? एक्सपेंस कितना है? एटी थाउज़ेंड तो एक्सपेंस की वैल्यू को सही सही रिकॉर्ड करने के लिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा एक लाख बीस हज़ार का क्लोजिंग स्टॉक। क्या लिखना पड़ेगा बच्चों? एक लाख बीस हज़ार का क्लोजिंग स्टॉक। तो क्रेडिट का राइट साइड का टोटल कितना है बच्चों?
टू ट्वेंटी और ये कितना है? ट्वेंटी सॉरी टू लाख किस साइड पे शॉर्टेज महसूस हो रही है बच्चों? डेबिट साइड में। तो टू ट्वेंटी इधर का टोटल और इधर का टोटल कितना है चिल्ड्रन? टू लाख कितना डिफरेंस आया? इसको बोलते हैं सेमी फाइनल प्रॉफिट। क्या बोलते हैं? ये कौन सा प्रॉफिट होता है सर? सेमी फाइनल प्रॉफिट बच्चों। और इस सेमी फाइनल प्रॉफिट को अकाउंटिंग की भाषा में एक नाम दिया जाता है and the word is not Gadha Prasad, gross profit. क्या बोलते हैं बच्चों? ग्रॉस प्रॉफिट। ये समझ में आ गया? फिर इसी के बाद एक और अकाउंट बनता है, आप कंटिन्यूएशन में भी बना सकते हैं और आप अलग से भी बना सकते हैं, और उस अकाउंट को हम बोलते हैं व्हाट इज टाइटल्ड एज बच्चों प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। समझ में आ गया? मैंने ऊपर ट्रेडिंग एंड पीएल लिखा था ना, आप कंटिन्यूएशन में बना सकते हैं, अलग से ही बना सकते हैं। अलग से बनाएँगे तो ऊपर वाले का नामकरण क्या होगा? ट्रेडिंग, और नीचे वाले का पीएल। कितना सेमीफाइनल प्रॉफिट था बच्चों? ट्वेंटी थाउजेंड। इस सेमीफाइनल प्रॉफिट को आप यहाँ पे लिख देंगे। यहाँ तक की स्टोरी समझ में आ गई? यहाँ तक की स्टोरी समझ में आ गई?
Yes sir.
तो मैं कर क्या रहा हूँ, मैं आपको मोनालिसा की पेंटिंग दिखा रहा हूँ और लियोनार्डो डी विंची की तारीफें गिना रहा हूँ। आप वो पेंटिंग कर तो नहीं पाएँगे, बट आप उस पेंटिंग से प्रभावित होके एक अच्छे पेंटर बनने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे। तो अभी आपको ये कुछ भी नहीं आता है, बट बच्चों ये कॉन्सेप्ट समझने के लिए मेरे पास इकलौता हथियार यही है, या तो मैं आपको रटा दूँ। समझ में आ गया? तो बीस हजार रुपए आपने कमा लिए, दो लाख में से अस्सी हजार का सामान एक लाख में बेचकर। ये अकाउंटिंग ड्यूरिंग द ईयर की जाती है, ये ईयर के एंड में की जाती है, और ये है पूरा बीच का ईयर आपका। कितना समझ में आ गया? बीस हजार रुपए का मुनाफा हुआ था, कितने का सामान बचा था? वन ट्वेंटी। एक दिन पहले गोडाउन में सब कुछ ठीक था, बच्चे सोच रहे थे आग लग गई। जिस दिन हिसाब किताब लगा रहे थे, समझ आ गया, कुछ पड़ोसी बड़े जलते थे हमसे और हमारा स्टॉक जल गया। कितने का स्टॉक जला? ट्वेल्व। कमाया कितना था? अस्सी का सामान एक लाख में बेच के बीस हजार वहाँ कमाया, बारह यहाँ जल गया। कितना नुकसान हुआ बच्चों? बारह हजार। लोग आठ हजार बोलना चाह रहे थे। अस्सी का सामान एक लाख में बेचा, कितना कमाया? बीस, और ये बारह का जल गया, तो फाइनल प्रॉफिट कितना हुआ? आठ। कैसे इस ट्वेंटी से आठ हजार रुपए निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं बच्चों?
यहाँ पे आप बारह हज़ार का क्या दिखा देंगे बच्चों? लॉस। तो आपका फाइनल प्रॉफिट बचेगा, जिसे आप बोलते हैं नेट प्रॉफिट। क्या बोलते हैं? Net profit.
Net profit.
तो दिमाग की बत्ती जलाएँ, मेंटोस खाए बगैर। अगर आपने बुक्स में लॉस की लिखा पढ़ी ही नहीं की बच्चों, क्या आप सही प्रॉफिट पता लगा पाएँगे? नहीं पता लगा पाएँगे।
No, sir.
पहली बात तो ये बताइए, लॉस शुड बी रिकॉर्डेड और should not be recorded? Should be. Loss करना अनिवार्य है।
Sir, should be.
अगर नहीं रिकॉर्ड करेंगे ड्यूरिंग द सेशन तो एंड तक यहाँ पे आप उसको प्रस्तुत करके अपना सही नेट प्रॉफिट नहीं निकाल। Is that clear? Is that clear? तो आप बच्चों यहाँ पे दो एंट्रीज पढ़ेंगे। कितनी एंट्रीज? एक एंट्री जब लॉस हुआ तब नहीं पढ़ी बात, और एक ईयर के एंड में उसको कहाँ ले जाने के लिए? पीएल के अंदर। अभी एक धमाका करने वाला हूँ, परेशान मत होइएगा। अगर ये लॉस यहाँ रिकॉर्ड ना होता, रिकॉर्ड ना होता ड्यूरिंग द ईयर, क्या ईयर के एंड में प्रॉफिट का करेक्शन आता? नहीं आता। लॉस को किस एस्पेक्ट में रिकॉर्ड किया चिल्ड्रन? डेबिट में। इनकम किस साइड पे रिकॉर्डेड है? क्रेडिट में। अगर लॉस डेबिट में नहीं रिकॉर्ड होगा, इनकम का ऑपोजिट नहीं होगा, क्या सही प्रॉफिट आएगा बच्चों? समझ आया कि नहीं आया?
No, sir.
तो कोविड की दवाई जब बनी तो कोविड के वायरस को ही यूज किया गया, उसको इतना वीक कर दिया, इतना वीक कर दिया जब इंजेक्शन के थ्रू वो वीक वायरस बॉडी में गया तो अच्छे वाले वायरस को उसने भी वीक कर दिया। नहीं समझा मेरी बात? आप एक बहुत तेज बच्चे हैं पढ़ने में, बहुत दिमाग है आपके पास, दिन भर पढ़ते रहते हैं। 25-30 दलिद्दर अगर आपको मिल जाएँ और आपका हाथ पाँव पकड़ के आपको घुमाने ले जाएँ तो आप भी क्या होंगे? ठीक हो जाएँगे, दलिद्दर हो जाएँगे। सब दलिद्दर थे ना। और अगर आप बड़े वीक थे, बड़ा प्रॉब्लम होता था सोचने समझने में, और आपको दो साल मुकेश अंबानी के साथ छोड़ दिया गया, दो चार एमबीए को तो जेब में डाल लोगे अपनी। Is that understood well और नॉट? पापा मम्मी के साथ मार्केट जाते हैं कभी, उनको नेगोशिएट करते हुए देखते हैं, तो आपके अंदर भी नेगोशिएशन स्किल्स आ गई कि नहीं आ गई? समझ में आ गया? मम्मी पापा कह रहे हैं पहले मोबाइल में रिचार्ज कराओ तब पढ़ाई करेंगे। पापा हमारे दो कंटाप नीचे, हमको नहीं पता था कि पापा सो कॉल अमेरिका बन गए इस समय, हमारे ऊपर ड्रोन मिसाइल का हमला कर दिए। समझ में आ गया? और फिर वैसे ही जब छोटा भाई बदमाशी करेगा आप उसको चप्पल मारेंगे, जैसा इनपुट वैसा आउटपुट। तो ये बात बच्चों समझ में आ गई क्यों लॉस को डेबिट किया? अगर लॉस डेबिट ना होता तो इन फ्यूचर वो हमारी क्रेडिट वाली इनकम के एस्पेक्ट को कभी भी कम करके हमें सही प्रॉफिट नहीं देता। Is that understood? That's why बच्चों रूल बनाया गया डेबिट ऑल लॉसेस, ताकि वो इनकम के क्रेडिट एस्पेक्ट को कम करके प्रॉफिट ठीक दे दे। समझे कि नहीं समझे? इतना समझना क्या? अब थोड़ी सी एडिटिंग करूँगा मैं। एक बार में लिख लिए थे सर, एक बार में लिखते तो ठेंगा आप कुछ समझ पाते।
चलिए एडिटिंग क्या है, ध्यान से सुनिएगा। लेजर में क्रेडिट साइड में क्या लिखते थे हमेशा? बाय। और डेबिट में क्या लिखते थे? समझ में आ गया? समझ में आ गया? पक्का? तो ये बात मैंने अपने पिछले 12 मिनट के लेक्चर में क्लियर कर दी। Why loss is debited, not because of this rule children, because of the final effect that we wanted to get, because of the final effect that we wanted to get. समझ में आया कि नहीं आया? तो मम्मी क्यों, पापा क्यों, घर वाले क्यों ढेर सारे रिलेटिव्स को पार्टी वगैरह में घर में बुलाते हैं? क्योंकि वो अपनी खुशियाँ उनके साथ करना चाहते हैं। इंग्लिश मीडियम के student. Is that understood well children? Is that understood well? Had loss not been debited here children, it wouldn't have been traveled on the debit side of PL.
Yes, sir.
समझ में आ गया? अब वो स्टोरी भी सिखा रहा हूं। तो ये बकवास समझ गए डेबिट और लॉसेस क्यों लिखा गया है, ताकि आज यहां जब ये डेबिट होगा तो कल को यहां तक पहुंच पाएगा। अभी इसकी थ्योरी भी आपको बता रहा हूं। यहां तक सबको समझ आया? पक्का?
Yes, sir.
थोड़ी देर के लिए भूल जाइए कि आप जर्नल पढ़ रहे हैं और याद करिए कि आप लेजर पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं बच्चों? Ledger.
Ledger.
Pink account is visible to all.
Yes, sir.
Cash account याद है सारे बच्चों को? कहावत सुनी है, जैसा कर्म करेंगे वैसा फल मिलेगा। तो जैसा फल चाहिए वैसा कर्म करो। कैश अकाउंट की डेबिट साइड में टू कैपिटल अकाउंट 20 लाख रुपए नजर आ रहा है। जिसको जिसको नहीं नजर आ रहा है वो हाथ उठा दे। सबको नजर आ रहा है? आपने बच्चों ऐसा पोस्टिंग वाला काम कम से कम पिछले हफ्ते 10 दिन में 1000 बार किया होगा, if I am not wrong, yes और नो? अगर आपको पता है नहाने के बाद सबसे पहले सिर झाड़ना है ताकि पानी नीचे ना गिरे, मम्मी ने ये बात बचपन से लेके आपको सिखा दी, तो आपने भी यही प्रैक्टिस अडॉप्ट की। आज आप अपने पेट डॉग को नहलाने जा रहे हैं तो आप भी उसका पहले सिर झाड़ेंगे, पूंछ झाड़ेंगे। समझ में आ गया? Practice makes the man to make the dog have a proper bathing. Perfect, समझ में आ गया? तो बच्चों अगर कैश के लेजर में टू कैपिटल है, क्या रही होगी journal entry? Cash account debit to capital. कोई शक है इसमें? कोई शक है इसमें? ऐसा ही तो करते थे भाई, ऐसा ही तो करते थे। अब मैं आपसे कौन बनेगा करोड़पति का 7 करोड़ का सवाल पूछने जा रहा हूं। जो जो सही सवाल का जवाब देगा उसका अगले केबीसी में सिलेक्शन हो जाएगा। तो कैश की डेबिट में अगर टू कैपिटल है तो what was the journal entry? Cash to capital. अब थोड़ा मेस्मराइज करिए, थोड़ा सा सोचिए, तैयार है सोचने के लिए? वेजेस अकाउंट के बगल में भी डेबिट साइड में टू कैश था, क्या रही होगी जर्नल एंट्री?
वेजेस में भी टू कैश था, क्या रही होगी एंट्री? मैं लिखूँगा नहीं, mental account, wages to cash. Purchase की डेबिट साइड में भी टू कैश रहा होगा, तो जर्नल एंट्री क्या बनेगी? परचेज टू कैश। समझ में आ गया? पीएल की डेबिट साइड में टू लॉस है, सुनाई पड़ा? क्या बनेगी जर्नल एंट्री? चलिए फिर से, फिर से, कोई टेंशन की बात नहीं है, सीखना है, सीखने आए यहाँ पे। कैश अकाउंट की डेबिट साइड में टू कैपिटल, तो जर्नल एंट्री क्या बनी? Cash to capital. Salary account की डेबिट साइड में टू कैपिटल, जर्नल एंट्री क्या बनी? सैलरी टू कैपिटल। समझ में आ गया? ऐसा भी हो सकता है। परचेज अकाउंट की डेबिट साइड में टू कैश, जर्नल एंट्री क्या बनी? Purchase to cash. Rent account की डेबिट साइड में टू कैश, जर्नल एंट्री क्या बनी? Rent to cash. तो बच्चों पीएल की डेबिट साइड में टू लॉस है, तो एंट्री क्या बनेगी भाई? Profit and loss account debit to loss by जिस हरकत से वो हुआ होगा। बच्चों ये जो पीएल वाली एंट्री है ना, ये भी बिजनेसमैन करता है और ये भी करता है। जो लॉस अकाउंट डेबिट थी इसे बोलते हैं एडजस्टिंग एंट्री। क्या बोलते हैं? क्योंकि ये ड्यूरिंग द ईयर होती है फॉर मेकिंग नेसेसरी एडजस्टमेंट्स। क्या कोई पैसा वैसा आ रहा है जा रहा है? बट अगर लॉस रिकॉर्ड नहीं करेंगे तो हमें अभी भी यही फील होगा कि हमारे पास कितने का अनसोल्ड स्टॉक है, 120 का। बट अगर लॉस रिकॉर्ड कर देंगे बच्चों तो इसकी वैल्यू कम हो जाएगी। और अगर बच्चों ये एंट्री नहीं करेंगे तो क्या सही प्रॉफिट जान पाएँगे? इससे करते हैं ईयर के एंड में, इन्हें बोलते हैं क्लोजिंग एंट्री। क्या बोलते हैं? क्लोजिंग। और जो भी पीछे आप तीन चार एंट्रीज करके आए ना, वो भी एडजस्टिंग ही थी। सर उनकी क्लोजिंग हम नहीं करेंगे, करेंगे जब मैं आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स चैप्टर पढ़ाऊँगा तब। तो सर ये क्या कीड़ा काटा था आपको जो भी कर दिए? क्योंकि बच्चों जब टेस्टिंग होगी ना अभी आपके स्कूल में रिसेंट एग्जाम्स हैं, तो टीचर ये भी पूछेंगे और ये भी पूछेंगे। उन सब में वो सिर्फ एडजस्टिंग पूछते हैं, क्लोजिंग नहीं। इसमें पता नहीं कौन सा कीड़ा डपोर संगों को चढ़ा हुआ है, ये दोनों पूछ लेते हैं। Is that clear? जैसे शादी ब्याह होती है, एनवलप आ गए, आराम से पंद्रह दिन बाद गिनेंगे, एडजस्टिंग हुआ, क्लोजिंग नहीं हुआ। बर्थडे में गेस्ट गए नहीं, फाड़ना फूड़ना गिफ्ट को चालू, तो गिफ्ट आया और फाड़ना फूड़ना चालू। Is that understood? Loss क्यों डेबिट करते थे ये समझ में आ गया? काफी दिन से दिल में ये मलाल रहा होगा आपका। चलिए अब मौत आराम से आ जाएगी मेरे को। खैर समझ में आ गई बात बच्चों? Is that clear? ये एंट्री क्यों की गई? क्योंकि अगर ये एंट्री नहीं करेंगे तो यहाँ पे इसका रिकॉर्ड मेंटेन नहीं होगा। सर आपने ये पहले रिकॉर्ड कर दिए, वो तो मैंने जानबूझ के किया था ताकि मैं आपको ठीक प्रॉफिट दिखा पाऊँ। एल्स पहले ये एंट्री होगी, इनके लेजर बनेंगे, फिर ये एंट्री होगी और इनके लेजर बनेंगे। Is that understood और नॉट?
आपको समझ में आ गया? तो बच्चों अगर लॉस को यहाँ पे ना लिखते तो क्या यहाँ पे इसको डाल पाते? नो। तो जो पैदा ही नहीं हुआ क्या वो मर सकता है? नो। तो अगर लॉस यहाँ डेबिट ना होता तो यहाँ पे हम उसको क्लोज कभी कर ही ना पाते, और अगर इसको यहाँ ना लिखते तो ये यहाँ पे भी ना जाता, जब यहाँ पे भी ना जाता तो इस ट्वेंटी से रिड्यूस ना होता, रिड्यूस ना होता तो आपको ठीक प्रॉफिट कभी पता ही नहीं।
No sir. मिलता नहीं।
तो so as to know correct profit we needed to do these two things as such. समझ गए बच्चों बातों को?
Yes sir.
झटपट पूरा कॉम्पोजिशन फटाक से अपडेट कर लीजिए कॉपी में चल रहा है। तो भाई सबको जर्नल एंट्री समझ में आ गई, रीजन समझ में आ गए? चलिए लेट्स कंटिन्यू फर्दर। अब ये जो गुड्स हैं बच्चों, हो सकता है ये इंश्योर्ड हो, हो सकता है ये इंश्योर्ड ना। अगर ये इंश्योर्ड नहीं थे तो क्या कोई भी इंश्योरेंस कंपनी आपको ठेंगा एक रुपए भी देगी? नो। ये टोटल लॉस कौन बेयर करेगा? कौन बेयर करेगा? बिजनेस। तो आपको बच्चों इस लॉस को लेके जाना पड़ेगा बे ऑफ बंगाल में। अभी थोड़ी देर पहले बे ऑफ बंगाल बनाया था ना, थोड़ी देर पहले बे ऑफ बंगाल बनाया था, भूल गए भाई? चलिए फिर से बना देता हूँ, फिर से बना देता हूँ, कोई टेंशन की बात नहीं है, not to worry. Bay of Bengal फिर से बना देता हूँ। नजर आया बे ऑफ बंगाल? नजर आया बे ऑफ बंगाल? पक्का? चलिए पीएल अकाउंट में क्या नजर आ रहा है डेबिट साइड में लिखा हुआ? टू लॉस। अगर यहाँ लॉस नहीं लिखेंगे क्या ये बीस का प्रॉफिट कम होके सही प्रॉफिट देगा? नो। ये लेजर है बच्चों, लेजर में कुछ भी लिखने के लिए आपको क्या बनानी पड़ती है? जर्नल एंट्री। तो जर्नल एंट्री क्या होगी? PL account debit to loss. इसलिए एंट्री के हिसाब से आप पीएल में टू लॉस लिख पाएँगे। आप समझ में आए क्यों लेजर आपको पढ़ाया गया था? क्योंकि अगर लेजर ना पढ़ाते तो इस एंट्री का कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में कभी आता ही ना। तो ये एंट्री है जो ये बता रही है कि भाई लॉस जब हुआ तो हमने उसको डेबिट किया क्योंकि हमको बेयर करना है। Is that clear? तो हम अगर डेड बॉडी की अस्थियों को गंगा जी में डाल देते हैं तो समुद्र तक पहुँच जाती है, और माना जाता है कि हमने जो नहीं देखा वही स्वर्ग और नर्क है, तो आगे बे ऑफ बंगाल में वो अस्थियाँ भी चली जाएँगी। तो लॉस इज डेबिटेड है when it happened. Why debited ये मैं बता चुका हूँ आपको। खत्म करने के लिए उसे यहाँ पे क्या कर दिया आपने? क्रेडिट। और फाइनली इसको कहाँ पे पुट कर दिया? पीएल की किस साइड पे बच्चों? डेबिट साइड पे। खोपड़े में बात गई पक्का? तो ये एंट्री क्लोजिंग एंट्री बोली जाती है और ये ईयर के एंड में पास होती है। यहाँ तक कोई डाउट किसी को? समझ में आ गया? ये बात पहले मैं आपको बता चुका हूँ। क्या जरूरी है कि हम बेवकूफ बिजनेसमैन हैं? नो, हम बहुत चतुर बिजनेसमैन थे और हमने कराया था अपने गुड्स का इंश्योरेंस। इंश्योरेंस पॉलिसी में साफ साफ लिखा था, अगर आग लगने से, चोरी होने से, बाढ़ आने से गुड्स का नुकसान होता है, पूरा का पूरा पैसा कौन देगा? Insurance company. आपने इंश्योरेंस कंपनी को फोन किया, वो तुरंत पैसा लेके चले आएँगे। पहले उनके सर्वेयर आके चेक करेंगे कि लॉस हुआ भी है कि फेक न्यूज है। तो इंश्योरेंस कंपनी ने कहा ठीक है, हम आपको लॉस दे देंगे, मतलब पैसे दे देंगे, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बट क्या बच्चों तुरंत देंगे? अब खेल चालू होता है। जब तक वो आपको लॉस का पैसा दे नहीं देते, they are indebted to us, yes और नो? कोई भी इंसान अगर इनडेटेड टू our business होता है बच्चों, तो वो हमारा डेटर होता है। Debtor belongs to the category of asset. Asset बढ़ता है तो मॉडर्न रूल क्या बोलता है? डेबिट। हमने क्या किया हुआ? डेबिट। और ये लॉस जो हमारा था, अब ये किसके मत्थे चला गया? इंश्योरेंस कंपनी के मत्थे चला गया बच्चों। तो ultimately who will be bearing this loss now children? Insurance company. तो हम इस लॉस को क्या अब फर्दर झेलेंगे? Not at all. तो हमें मिल गया इस लॉस से पूरा रिलीफ। रिलीफ मिल गया, मतलब ये लॉस आपका क्या हो गया बच्चों? कैंसिल। डेबिट को कैंसिल कैसे करेंगे? क्रेडिट करके। डेबिट को कैंसिल कैसे करेंगे? क्रेडिट करके। तो आपकी जर्नल एंट्री क्या बनी बच्चों? Debit the increase in asset, credit loss for closing it. ये कौन सा अकाउंट है सर? ये कौन सा रूल है? ये रूल अभी अभी पैदा हुआ है। ये हर बार क्लास में तुरंत ही पैदा होता है एलियन की तरह और फिर मर जाता है। मतलब there is something much more than traditional and modern rule also. जहाँ दवा नहीं काम करती वहाँ दुआ काम करती। ये दुआ है। एमबीबीएस के बच्चों को दुआ पढ़ाई जाती है? नो। और हमारे वो क्या कहते हैं, कौन सी और दवाई होती है भाई, यूनानी और आयुर्वेदा और होम्योपैथी, क्या उनको दुआ की कोई क्लास पढ़ाई जाती है? नो। समझ में आ गया? बट हर हॉस्पिटल में भगवान की मूर्ति होती है। There is some divine force. समझ में आई बात कि नहीं आई बात? तो ये वही डिवीन फोर्स है चल रहे। खोपड़े में बात गई पक्का? आप समझ में आए स्पेशल जर्नल एंट्रीज क्यों स्पेशल हैं? और सर जब ये लोग पैसा दे देंगे तब क्या करेंगे? इतना कॉम्पोजिशन कॉपी कर लिया लोगों ने। जब ये पैसे देंगे बच्चों तो क्या ये लोग हमें सो कॉल्ड झोले में, बोरे में चिल्लड़ भर के देंगे? No, they will give the money through cheque. Cheque कहाँ पे जमा करेंगे आप? बैंक में। तो पैसा आपके बिहाफ पे कौन रिसीव करेगा आपके लिए? बैंक। तो बैंक हो गया क्या बच्चों? रिसीवर। और इंश्योरेंस कंपनी क्या हो गई? Giver. Any doubts? Many doubts? नहीं समझ में आया? आ गया? क्लियरली अंडरस्टूड? चटपट लिख लें बच्चों। ऊपर वाला कॉम्पोजिशन लिख चुके हैं सब लोग? नहीं लिखा तो इसको जल्दी से लिख लीजिए। क्वेरी है तो प्लीज आस्क। चलिए अगर बच्चों आपके शहर से काफी दूर, कितनी दूर सर? 75 किलोमीटर दूर, एक गाँव में पीवीआर सिनेमाज अपना 6 स्क्रीन का मल्टीप्लेक्स खोल ले और मूवी लगा दे वहाँ पे। कौन सी मूवी सर? नाम बता दो तो जान जाऊँ, नाम बता दो तो जान जाऊँ। वाह, कुछ कुछ होता है। अभी न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन पूछ लूँ, सांप सूंघ जाएगा लोगों को। कुछ कुछ होता है। तो अगर मूवी यहाँ पे लग जाए बच्चों, कुछ नहीं होने वाला। तो सर आप ये सब क्यों बता रहे हैं? क्योंकि बच्चों अब हमारा अगला कॉम्पोजिशन इसी से प्रभावित है। कुछ कुछ होता है मतलब सर गुड्स 12,000 के जल गए, चोरी हो गए, इंश्योरेंस कंपनी कह रही है नवरात्रि का सीजन है, 9,000 से ज्यादा हम एक फूटी कौड़ी आपको नहीं देंगे। कहने का मतलब यहाँ पे बच्चों आ गई सो कॉल्ड चाचा जी एंड चाची जी दोनों। खोपड़े में बात गई चलन, खोपड़े में बात गई या नहीं गई? सर कलर मस्त नहीं था, चलिए मजेदार कलर लगाते हैं, ये बढ़िया सर। चलिए समझ में आ गया बच्चों? That part of claim which is agreed to be accepted and paid, insurance company उसके लिए डेटर है जब तक पैसा दे नहीं देती, और ये कौन बेयर करेगा चिल्ड्रन? बिजनेस। और क्योंकि आपको लॉस को क्लोज करना है अब, क्योंकि ये पैसा आपके पीएल में चला गया और ये कौन देगा आपको? Insurance company. समझ में आ गया? और उसके बाद पैसा मिलने वाली एंट्री तो एकदम सेम होगी। तो ये कुछ नया नहीं है, उन्हीं दोनों का कॉम्बो है। तो पहले आप दाल पीते थे, चावल खाते थे, अब खिचड़ी चल रहा है, तो रहेगा तो दाल चावल ही। समझ गए? बाद में 3000 नहीं देंगे क्योंकि they said कि हमने अपनी पॉलिसी में साफ-साफ लिखा था कि भाई आपके फैक्ट्री में जहाँ पे गुड्स रखे हैं, समझ में आ गया, या रॉ मटेरियल रखा है, वहाँ पे होना चाहिए फायर फाइटिंग सिस्टम। क्या होना चाहिए? Fire fighting system. जितने एरिया में फायर फाइटिंग सिस्टम लगा था उतने एरिया में आपके 9000 के गुड्स जले हैं, बाकी गुड्स आपने फैक्ट्री के बाहर खुले में रखे थे, हम उसकी जिम्मेदारी नहीं लेंगे। बड़े गिरे हुए टाइप के हैं भाई, उनका क्लॉज है ये, उन्होंने जिस चीज का रिस्क कवर किया है वो उसी का तो पैसा देंगे। मान लीजिए कि कोई पड़ोसी आपका जिससे आप बहुत जलते हैं, जेलस होते हैं, बर्निंग होते हैं, ओके, वो प्लेन में ट्रैवल कर रहा है और वो हार्ट पेशेंट थे, उन्होंने अपना ट्रैवल इंश्योरेंस कराया था और प्लेन क्रैश कर गया, मर गए सबके सब लोग, डेड बॉडी सबकी रिकवर हो गई। वो जलन वाले अंकल को इंश्योरेंस कंपनी पैसा देगी? नहीं, क्योंकि मैंने पोक दिया जाके। वो प्लेन क्रैश होने से पहले ही मर चुके थे, उनको प्लेन क्रैश होने की न्यूज नहीं मार डाला था, तो उनकी डेथ हार्ट अटैक से हुई, क्रैश से नहीं हुई। और ट्रैवल इंश्योरेंस में क्रैश का रिस्क फैक्टर कवर्ड है, हार्ट अटैक का रिस्क फैक्टर कवर्ड नहीं है। तो जो उनकी पॉलिसी अलग से हुई है उसमें पैसा मिलेगा, बट ट्रैवल इंश्योरेंस का कॉम्पनसेशन नहीं मिलेगा। समझ में आ गया?
वो पोस्टमार्टम में प्रूव हो जाता है कितनी देर पहले डेथ हुई है। पता लगा डेथ हुई थी चालीस मिनट पहले, समझना क्या? और प्लेन क्रैश के बाद जब बॉडी से सैंपल लिया गया, वो सिर्फ़ बारह मिनट का गैप था। अब प्लेन क्रैश में ऐसा नहीं होता बट ऐसी केस स्टडीज़ बनी है। मैं आपको रेलवे की एक ओरिजिनल केस स्टडी बता रहा हूँ। लोग रेलवे में अपनी सीट भी चेंज कर लेते हैं ना। तो एक बार एक पैसेंजर ने अपनी सीट चेंज कर ली और वो कहीं और बैठ गया। और उसका जो दूसरा पैसेंजर था कंपेनियन वो वहीं बैठा था। ट्रेन का कुछ एक्सीडेंट हुआ तो वो बच गया था। और जो साथ वाला था वो दूसरे कोच में बैठा था, वो मर गया। तो जब इन्वेस्टिगेशन हुआ तो पूछा कि आपके साथ कोई बैठे थे? क्या नहीं, वो तो शुरू से जब हम ट्रैवल किए तो वो खाली था, सीट कोई आया ही नहीं उस सीट पे। बट एक्चुअली वो दूसरी सीट पे बैठे तो वहाँ वो मर गए। तो रेलवे कह रहा है कि हम आपको पैसा नहीं देंगे क्योंकि हमने उस सीट पे ट्रैवल का आपका इंश्योरेंस किया है। तो सर बड़ी गिरी हुई टाइप की कंपनी है। नहीं, आपको गिरी हुई लग रही है क्योंकि आपने पैसे दिए प्रीमियम के। समझ में आ गया? एक तरह से हो सकता है आपने ट्रैवल शायद असली में किया ही ना हो, क्योंकि बॉडी भी रिकवर नहीं हुई है। और सर बॉडी रिकवर हो गई तो फिर इस क्लॉज में कि भाई आपने जानबूझ के आत्महत्या की, आप जानबूझ के मरे कि आपके घर वालों को पैसा मिल जाए तो वहाँ पे अटमोस्ट गुड फेथ ये सब पढ़ेंगे आप इंश्योरेंस के क्लॉज इलेवेंथ क्लास में कॉमर्स में बिज़नेस में, उसमें आपको पढ़ाया जाएगा। Is that clear और नॉट क्लियर समझ में आ गया? जैसे मैंने नया लैपटॉप जब लिया तो लैपटॉप बेचने वाले ने बोला कि सर इसका एक दो हज़ार का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस प्लान है, ये भी ले लीजिए, अगर टूट टाट जाए तो कवर हो जाएगा।
Yes sir.
मैंने कहा अच्छा दे दो भैया। तीन दिन बाद जो डिलीट की होती है ना, बाहर निकल आई। अब था उनका अपना खराब मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट, बट वो कह रहे हैं सर देखिए कितना फ़ायदा हुआ, आपने ब्रेकेज पॉलिसी ली थी, आपको फ़ायदा हो गया। मैंने मैंने थोड़ा तोड़ा है और तीन दिन थोड़ा टूट जाएगा। तो उन्होंने बोला फ़ोटो दिखाइए, फ़ोटो भेजिए वगैरह वगैरह। तो उनको नज़र आ गया कि क्लिप निकल गई थी और सो कॉल्ड नीचे से वो टूटी हुई नहीं थी। अगर टूटा हुआ नज़र आता तो ये बोल सकते थे कि आपने इसको जानबूझ के हथौड़ी मार दी है। और कभी कभी फ्रॉड क्लेम रजिस्टर हो भी जाता है। Is that understood और नॉट? जैसे गाड़ी का साइड शीशा गली में आप ले जाते, साइड में दोनों शीशा टूट गया। अब आप इंश्योरेंस कंपनी के पास चले गए, मेरे क्लेम दो। इंश्योरेंस कंपनी बोले कि ना आगे डैमेज है ना बॉनेट है, शीशा का है टूटा, मतलब तुम्हारी ड्राइविंग प्रैक्टिसेस गड़बड़ थी। तो एक साइड का वो क्लेम दे देंगे बट दोनों साइड का नहीं देंगे। तो वो उनकी पॉलिसीज़ है, उनके एक्सपीरियंसेस है। खैर हम इंश्योरेंस नहीं पढ़ रहे हैं, ये समझ में आ गया सबको बच्चों? हाँ
पहले लॉस ट्वेल्व ट्वेल्व थाउज़ेंड का था फिर अब थ्री थाउज़ेंड हो गया तो फाइनल लॉस थ्री थाउज़ेंड
हाँ, नहीं नहीं नहीं, फाइनल लॉस थ्री हम बेयर करेंगे, नाइन इंश्योरेंस कंपनी ने बेयर कर लिया। यहाँ पे हमारा लॉस पूरा का पूरा इंश्योरेंस कंपनी ने बेयर किया था।
लॉस रहेगा ना।
हाँ, थ्री थाउज़ेंड लॉस रहेगा, हम उसको अपनी बुक्स में लिखेंगे, इस नौ हज़ार को अपनी बुक्स में नहीं लिखेंगे। हमारा प्रॉफिट गिरेगा तीन हज़ार से, बट यहाँ पे हमारा प्रॉफिट गिरा था पूरे बारह हज़ार से। Is that clear? तो यहाँ पे छत से कूदे निपट गए, यहाँ पे छत से कूदे घर वाले कायदे सूते, तो ऐसे टांग टूटी थी क्योंकि समझ में आ गया। और बन रहे थे सलमान खान किक मूवी के, किक नहीं मिल रहा है। चलिए समझ गए सब लोग पक्का? चलिए बच्चों, तो कॉल्ड रिटर्न ऑफ़ गुड्स, ये आधा आज पढ़ेंगे, आधा मैं आपको अगले लेक्चर में पढ़ाऊं।
हमने अपने कस्टमर को सामान बेचा था तो वो क्या थी बच्चों? सेल। हमारे कस्टमर ने हमको सामान वापस दे दिया। दिमाग की बत्ती जलाएँ, मेंटोस खाए बगैर और बताएँ, कस्टमर गिवर है कि रिसीवर है? क्या करें, घेवर का लड्डू खिला दें? गुजराती तो है नहीं, क्रेडिट करेंगे। हमने सामान खरीदा था मोहन बाबू से, पसंद नहीं आया, वापस कर दिया, तो मोहन बाबू रिसीवर हुए कि गिवर हुए? पर्सनल अकाउंट रिसीवर को क्या करते हैं? डॉक्टर बनाते हैं, डेबिट। Is that clear? जब गुड्स आए, पहले क्या किए थे? सेल किए थे, आज आए हैं। जब बच्चों सेल हुई थी, at that time it was our income. हमने इनकम को क्या किया था? क्रेडिट। खोपड़े में बात की, खोपड़े में बात गई। अब ये गुड्स क्या हो गए बच्चों? रिटर्न। जब ये गुड्स रिटर्न हुए, what happened to our income? It went down और it went up? It went down. जब इनकम हुई थी तो आपने क्या किया था? क्रेडिट। तो बच्चों जब इनकम कम होगी, क्रेडिट का ऑपोजिट क्या करना पड़ेगा? डेबिट। दैट्स वाई आपने सेल्स रिटर्न को डेबिट किया। 99% बच्चे इसको गलत पढ़ते हैं और बोलते हैं डेबिट what comes in. इसीलिए बच्चों मैंने इसको लिख के इस पे डैश लगाया हुआ है। भैया ये रियल अकाउंट है ही नहीं, जब रियल अकाउंट है नहीं तो उसका रूल कहाँ से लगेगा? तो it is credit the decrease in income, credit the decrease in income. Modern rule पढ़ा था ना, इनकम बढ़ती है तो क्रेडिट, तो आज उसका उल्टा कर दीजिए, आज उसका उल्टा कर दीजिए, उस समय नहीं था। फिर से समझ लीजिए, सेल किस प्रजाति की थी? इनकम। क्या करते थे इनकम को? क्रेडिट। क्यों करते थे पता है ना? सर्विस दे रहे हैं। आज आपका सामान वापस आ गया जो बिका था, your income has gone down. Income कम होगी तो क्रेडिट का रिवर्स क्या करेंगे बच्चों? डेबिट। तो it is debit the decrease in income बच्चों, and never debit what comes in. तो 99% लोग आपको यही एंट्री देंगे, तो अभी तो आप कर लेंगे, आंसर तो आ जाएगा, बट जब एमसीक्यू आएगा, sale return is debited due to debit the decrease in income, debit what comes in, और कोई दो फर्जी ऑप्शन, तो आपका आंसर क्या होगा? Debit the decrease in income. वहाँ पे मेरे नोट्स काम आएँगे आपको। समझ में आ गई बातें? पक्का? चला जाए आगे।
Yes sir.
आपने सामान खरीदा था, पसंद नहीं आया, वापस कर दिया। जब खरीदा था तो it was purchase children, purchase belongs to the category of expense, और एक्सपेंस को क्या करते थे? डेबिट। आज ये सामान वापस हो रहा है बच्चों, तो your expense is going down और is going up.
is going down. तो जब एक्सपेंस हुआ था डेबिट, एक्सपेंस नीचे चला गया, तो डेबिट का ऑपोजिट क्या होगा बच्चों? Credit. Never use credit what goes out, always it is credit the decrease in expense. तो जब गुड्स खरीदते हैं बच्चों, वो इनवॉइस और बिल ये सब चलता है, तो जब वापसी होती है उस समय भी एक कागज का टुकड़ा चलता है, एंड दैट कागज का टुकड़ा इज नोन एज व्हाट, ये मैं आपको अगले लेक्चर में पढ़ाऊँगा। इसके ऊपर पंद्रह मिनट का एक प्रवचन है। इज दैट क्लियर? समझ में आ गया? इसके बाद मैं आपको डिस्काउंट वाले ट्रांजैक्शन पढ़ाऊँगा ताकि अपना ढेर सारा असाइनमेंट साथ-साथ कर लें और फिर बाकी हम पढ़ते जाएँगे। इज दैट क्लियर? चलिए, दैट्स ऑल फॉर टुडे चिल्ड्रन।